गुड इवनिंग दोस्तों, स्वागत करते हैं एक बार फिर से आपके अपने यूट्यूब चैनल AMU CLASSES के TGT PGT कला टेस्ट सीरीज के शाम के आज के इस वीडियो में। तो फटाफट तैयार हो जाइए। अगर चैनल पर पहली मरतबा है तो चैनल को subscribe करके बेल आइकन दबाइए ताकि नोटिफिकेशन मिलता रहे। और जो नए लोग जुड़े हैं उनके लिए ये क्लास आपको मैं बता देता हूँ, डेली आपकी आठ बजे ये क्लास चलती है। डेली रात आठ बजे आपकी ये क्लास चलती है, यानी डेली आपको इस पे वीडियो रात आठ बजे मिलते रहेंगे कला से संबंधित, चाहे वो कला के कहीं के भी किसी भी राज्य के जो है कंपटीशन के जो है कला संबंधित प्रश्न आ रहे हैं वहाँ पे हर जगह के लिए आपके लिए ये बेनिफिट साबित होगा। तो फटाफट जो है वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर और कमेंट करना मत भूलिएगा। शेयर ज़्यादा से ज़्यादा करिए ताकि लोग जुड़ें और उन्हें भी पता चले। और दूसरी बात ये मित्रों, बार बार मैं एक बात कहता हूँ कि पूरा वीडियो देखिएगा, वीडियो पूरा देखिएगा, क्योंकि अगर पूरा वीडियो देखेंगे तभी हमारी मेहनत सफल होती है, क्योंकि तभी आपको सभी प्रश्नों की सीरीज इसमें देखने को मिलते हैं कि किस तरह के प्रश्न लिए गए हैं। तो चलिए इन्हीं बातों के साथ शुरू करते हैं आज का पहला प्रश्न। कमेंट्स बॉक्स में कमेंट डाल दीजिएगा मेरे उत्तर देने से पहले। और पहला प्रश्न हमारा पूछ रहा है, बाघ की गुफाओं का समय कितनी शताब्दी है? जो बाघ गुफा है उसका जो समय है वो कौन सी शताब्दी है? तो इस सीरीज में हमने जो है बाघ, सिगरिया, शीतलवासन इससे संबंधित और जो प्रश्न छूट गए होंगे जोगी मारा के, उससे संबंधित कुछ प्रश्नों को आज हमने इस सीरीज में लिया है। तो चलिए फटाफट पहले का उत्तर कमेंट्स बॉक्स में डाल दीजिए कि क्या वो पंद्रहवीं शताब्दी ईसा पूर्व है, सातवीं, पांचवीं या चौथी। तो बाघ की गुफाओं का समय जो शताब्दी है रहा है मित्रों, वो रहा है पांचवी। कितनी रहा है? पांचवी रहा है। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न देखिएगा। प्रश्न पूछ रहा है हमारा, बादामी में कितनी गुफाएं ब्राह्मण धर्म से हैं? ब्राह्मण धर्म से संबंधित जो है बादामी में गुफाओं की संख्या कितनी है? एक है, तीन है, दो है या चार है? तो चलिए कल का एक कमेंट्स हम लेंगे। हमारे दोस्तों का कमेंट्स था, सब्सक्राइबर लोगों का, उसमें से एक कमेंट्स था कि मैंने एक प्रश्न किया था जिसमें हमने जोगीमारा गुफा कहाँ स्थित है इस पे किया था। तो मुझे आपने कमेंट किया सर जोगीमारा छत्तीसगढ़ में है, छत्तीसगढ़ के सरगुजा जिला है वहाँ पे। ये ठीक है, क्योंकि ये प्रश्न टीजीटी में जो है दो हज़ार इक्कीस में पूछा जा चुका है, जिससे कई लोगों ने गलती किया। तो आप ध्यान दीजिएगा, टीजीटी दो हज़ार इक्कीस में जब प्रश्न पूछा था तो उसमें एमपी और छत्तीसगढ़ दोनों जो है ऑप्शन में था, ठीक है। तो यहाँ हमने फर्स्ट प्रेफरेंस देना है क्योंकि इसी में उसको शामिल कर लिया गया है। लेकिन जो विकल्प मैंने आपको दिया था उस विकल्प में कहीं भी छत्तीसगढ़ नहीं था, सिर्फ राज्य का नाम था, यानी यूपी का नाम था, बिहार का नाम था, उत्तर प्रदेश, महाराष्ट्र और एमपी एस, ये सब राज्य के नाम थे। तो अगर उसमें छत्तीसगढ़ ऑप्शन में नहीं है तो फिर हम उसके पास करीब मतलब एमपी को ही मानेंगे। और अगर एमपी के साथ छत्तीसगढ़ होता है, जैसे कि टीजीटी 2021 में आपको ये प्रश्न पूछा जा चुका है वो प्रश्न, तब हम छत्तीसगढ़ मारते। तो हमने विकल्प के अनुसार एमपी जो है मारा था, लेकिन छत्तीसगढ़ में है, ये आपका भी सही है, मैं भी जानता हूँ, ये प्रश्न टीजीटी इक्कीस में पूछा चुका है। जैसे मैं आपको एग्जाम्पल देता हूँ कि अगर मान लीजिए आपसे पूछा जाए कि अजंता और एलोरा की गुफाएं कहाँ हैं, तो आप जानते हैं कि महाराष्ट्र में है, लेकिन महाराष्ट्र के पास थोड़ी हैं, उससे कई सौ किलोमीटर की दूरी पे जाके वो गुफाएं हैं। तो अगर जिस जगह पे वो जाके गुफाएं बसी हुई हैं, अगर उस जगह का नाम दे दे और फिर ऑप्शन में महाराष्ट्र दे दे, तो आप महाराष्ट्र ना मार के उसको मारेंगे। लेकिन अगर उस जगह का नाम ना दे, सिर्फ महाराष्ट्र दे दे, तो आपको कहना पड़ेगा कि महाराष्ट्र में। तो सेम प्रोसेस है। तो उसमें आपके विकल्प के अनुसार आंसर दिया गया था। अगर उसमें छत्तीसगढ़ होता तो छत्तीसगढ़ भी, लेकिन छत्तीसगढ़ में ही है, ये आपको जानकारी है, यही काफ़ी है आपके लिए। तो चलिए इन्हीं बातों के साथ उम्मीद करता हूँ कि समझ गए होंगे। और पहले प्रश्न, दूसरे प्रश्न का उत्तर आपका हो जाएगा तीन। क्या हो जाएगा? तीन। यानी बादामी में कितनी गुफाएं ब्राह्मण धर्म से हैं? तो तीन धर्म, तीन गुफाएं जो है ब्राह्मण धर्म से हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगले प्रश्न को देखिएगा। अगला प्रश्न हमारा पूछ रहा है, महात्मा बुद्ध को विष्णु के अवतार में किस गुफा में दिखाया गया? यानी महात्मा बुद्ध जो थे उनको विष्णु के अवतार में दिखाया गया, और जिस गुफा में दिखाया गया उस गुफा का नाम जानना है आप हमें इस प्रश्न में कि क्या वो बादामी गुफा है, क्या वो जोगीमारा की गुफा है, सिगिरिया गुफा है या अजंता गुफा है। तो ड्राप करते जाइए फटाफट आंसर। जो जुड़े हैं नए वो और लोगों की भी जोड़ें, शेयर करें ताकि और लोग भी जुड़ें। और टीजीटी की ये आज आपकी बाघ, बादामी, सिगिरिया से संबंधित प्रश्नों की सीरीज चल रही है, जिसमें कुछ प्रश्न बच गए हैं अगर जोगीमारा से, तो वो भी इसमें मेंशन कर दिए गए हैं। तो मित्रों इस प्रश्न का हमारा जो सही जवाब होगा वो आपका हो जाएगा ए, बादामी। क्या हो जाएगा? बादामी। अगला प्रश्न देखिएगा। प्रश्न कह रहा है, मुकुल चंद्र ने बाघ की प्रतिलिपियां कब बनाई? मुकुल चंडे, इन्होंने जो है बाघ की प्रतिलिपियां बनाई थी और किस सन में बनाई थी, ये प्रश्न है हमारा। ठीक है, और इन्हीं प्रश्नों के साथ एक कमेंट्स और लेंगे कि कमेंट्स आप एक जनाब का हमारे आया है, मेल हो या फीमेल जो भी हो, कि सर क्वेश्चन नंबर जो है नहीं पता है, कि इसमें क्वेश्चन नंबर नहीं दिया रहता है। तो क्या आपको क्वेश्चन नंबर जानना जरूरी है कि कितने प्रश्न हैं? मैं आपसे कह रहा हूँ कि 20 प्लस प्रश्नों की सीरीज है इस समय ये, यानी 20 से अधिक प्रश्न आपके हैं। तो मायने ये नहीं रखता मित्र कि क्वेश्चन नंबर है कौन सा है या प्रश्न कितने हैं, मायने ये रखता है कि आपका ये प्रश्नों का नॉलेज है कि नहीं, वही मायने रखता है। और ये आपका जो है सबसे बेहतरीन हथियार है। तो काउंटिंग नंबर पर मत जाइए कि प्रश्नों का काउंटिंग नंबर क्या है, आप जाइए उस पर जिससे आपको जो है अपने आंसर को सही जवाब देना है। ठीक है, ये मैं कहना चाहूँगा। हाँ, इतना मैं कहूँगा कि प्रश्नों की सीरीज कम नहीं होगी, हमेशा आपकी बेस्ट और अच्छी सीरीज बनाई जाएगी, उतनी बनाई जाएगी जितना में आप अपने समय को दे सके और पढ़ सके। तो चलिए इन्हीं बातों के साथ इस प्रश्न का हमारा उत्तर लेते हैं। तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा 1920। क्या हो जाएगा? 1920 में जो है आपका मुकुल चंद डे ने बाघ की प्रतिलिपियां बनाई थी 1920 में। ठीक है, अगला प्रश्न देखिएगा। प्रश्न क्या कह रहा है मित्रों? प्रश्न क्या कहना है देखिएगा। प्रश्न का कहना है हमारा, बाघ की कौन सी गुफा को कलर ऑफ पैलेस कहा गया? इसमें से बाघ की वो कौन सी गुफा है बाघ की जिसे कलर ऑफ पैलेस कहा गया? चार, तीन, छः या पाँच नंबर की गुफा, किस गुफा को कलर ऑफ पैलेस कहा गया? ठीक है, तो इस समय आप देख रहे हैं AMU CLASSES से TGT PGT कला के बेहतरीन प्रश्नों की सीरीज, जिसका स्पेशल सीरीज आपका चल रहा है बाघ, सिगिरिया, शीतलवासन यानी गुफाओं से संबंधित प्रश्न है इसमें। और इस प्रश्न का हमारा जवाब होगा चार। क्या हो जाएगा? चार। अगर इस प्रश्न को चेंज करना चाहता है एग्जामिनर तो चेंज करके सिर्फ इतना ही प्रश्न में बनाएगा कि कलर ऑफ पैलेस के नाम से निम्न में से किस गुफा को हम जानते हैं। ध्यान से समझिएगा प्रश्न क्या कहेगा। प्रश्न कहेगा कि कलर ऑफ पैलेस के नाम से निम्न में से हम किस गुफा को जानते हैं, तो बाघ गुफा की चौथी, यानी ऐसे कहेगा कि कलर ऑफ बाघ गुफा की कलर ऑफ पैलेस के नाम से कितने नंबर की गुफा को हम जानते हैं, तो गुफा संख्या चार को हम जानते हैं। ठीक है, और भी उसमें बदलाव करने के तरीके हैं, बदल सकता है, वो आप पे डिपेंड करता है कि आप कितना उस पर गौर किए हैं। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला है, शीतलवासन गुफाओं को सर्वप्रथम किसने देखा? जो शीतलवासन गुफाएं हैं उसको सबसे पहले देखने वाले कौन हैं? गोपीनाथन, मूर, दुर्बिल या काल खंडवाला। ठीक है, तो प्रश्न बहुत बेहतरीन है। प्रश्नों को आंसर जो है कमेंट्स बॉक्स में ड्राप करते रहिएगा और वीडियो पूरा देखिएगा। ये आपसे हम्बल रिक्वेस्ट रहेगा, क्योंकि मेहनत का प्रश्न पूरा आपको दिखना चाहिए। अगर बीच में छोड़ देंगे तो मुझे जो है थोड़ा यही होगा कि आपने उस प्रश्न को नहीं देखा जो हमने बना के सीरीज में रखा था। तो आपके पास जब भी समय मिले, कम समय है तो मत देखिए आठ बजे, जब समय मिले तभी देखिए, लेकिन वीडियो पूरा देखिए। ठीक है मित्रों, तो इस प्रश्न का हमारा जो जवाब होगा वो आपका हो जाएगा गोपीनाथन। क्या हो जाएगा? गोपीनाथन। ठीक है, तो शीतलवासन गुफाओं को सर्वप्रथम किसने देखा था? तो उसको देखा था गोपीनाथन ने। ठीक है, चले आगे बढ़ जाते हैं, अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। तो अगला प्रश्न हमारा देखिएगा स्क्रीन पे है आपके, और प्रश्न का कहना है, कि सिगिरिया की प्रतिलिपियाँ किसने बनाई थी? जो सिगिरिया गुफा है, सिगिरिया गुफा की प्रतिलिपि बनाने वाले कौन है? थॉमस, पर्सी ब्राउन, मूरे या विसेंट स्मिथ। तो सिगिरिया गुफा की प्रतिलिपि बनाने वाले इनमें से कौन से शख्स हैं, ये आपको कमेंट्स बॉक्स में बताना है मित्रों। तो इस प्रश्न का हमारा जो जवाब होगा वो हो जाएगा मूरे। किसने बनाया था? सिगिरिया गुफा की प्रतिलिपि को बनाया था मूरे ने। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न देखिएगा। अगला प्रश्न हमारा पूछ रहा है, प्रश्न का कहना कि बाघ की कितनी गुफाओं में चित्र मिले हैं? जो बाघ है उसकी कितनी गुफाओं की संख्या है जिसमें हमको चित्र देखने को मिलते हैं? यानी कि पांच गुफाओं में चित्र देखने को मिलते हैं हमें, चार गुफाओं में, नौ गुफाओं में या छह गुफाओं में। कितनी गुफाओं में, यानी गुफाओं की संख्या कितनी है जिसमें हमें चित्र देखने को मिलते हैं बाघ की गुफाओं में। ठीक है, तो इस प्रश्न का हमारा जवाब होगा पाँच। क्या हो जाएगा? पाँच हो जाएगा। प्रश्न को अगर उसको चेंज करना हो क्वेश्चन को, तो चेंजिंग में थोड़ा सा बदलाव करेगा और बस इतना ही कहेगा कि पांच गुफाओं में चित्र हमें निम्न में से कौन सी गुफा में मिलते हैं? अजंता, एलोरा, बाघ या सिगिरिया। ठीक है, तो क्वेश्चन बनाने का उसका अपना मूड है एग्जामिनर का, वो ऐसे भी बना सकता है, बस वो मामला फंसने वाला ना हो तो फिर वो उस पर कोई तर्क नहीं हो सकता। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न देखिए, कह रहा है बाघ में पुरातत्व सर्वेक्षण विभाग ने संरक्षण कब प्रदान किया? यानी बाघ को जो है पुरातत्व सर्वेक्षण विभाग ने जो है संरक्षण कब प्रदान किया, यानी कब संरक्षण उसको दिया, किस सन में। ठीक है, इस प्रश्न का जवाब देने से पहले एक कमेंट्स और मैं लूँगा कल का, जो भी कमेंट्स इंपॉर्टेंट है उसको मैं जरूर लूँगा। कमेंट में थी मीरा यादव करके, कोई मीरा यादव करके हैं कमेंट में उस जो है, और उन्होंने कमेंट्स किया था कि सर पढ़ाते समय क्या आप सो जाते हैं, नींद में रहते हैं क्या? तो उस कमेंट्स को पढ़ के मुझे बहुत हंसी भी आई और उससे मुझे कोई गिल्टी भी फील नहीं हुई, क्योंकि हो सकता है उन्हें लगा हो कि मैं पढ़ाते हुए नींद में हूँ। तो मीरा जी, मैं आपसे एक बात कहना चाहूँगा कि हम लोग भी टीचर हैं और पढ़ाते हैं और पढ़ा के आते हैं, और आने के बाद थोड़ी देर रिलैक्स होने के बाद आपके लिए इस वीडियो का मेहनत करते हैं, यानी वीडियो को बनाते हैं आपके लिए, तो थोड़ा सा मेहनत करते हैं, तो थके हारे रहते हैं, तो कभी-कभी आवाज़ इस तरह से निकलती है, लगता है नींद में हैं हम लोग, लेकिन ऐसी कोई बात नहीं। अगर हम सो जाएंगे तो फिर हम प्रश्नों का उत्तर कैसे देंगे। तो आपकी बातों से कोई बुरा नहीं लगा, अच्छा लगा, यहाँ तक कि मुझे हंसी आई कि आपने इतनी फ़नी बात कही है, इसके लिए थैंक यू आपका। लेकिन मैं सोता नहीं हूँ, सोने के समय में सोता हूँ। आपके लिए वीडियो बना के, आपका वीडियो ये आठ बजे आता है, तो मैं ये समझ लीजिए कि आठ बजे से एक घंटे पहले यानी सात बजे इस वीडियो को मैं बनाता हूँ और एक घंटे बाद आपका वीडियो आपके सामने होता है।
तो चलिए इन्हीं बातों के साथ इस प्रश्न का जवाब हम देखते हैं तो इसका हो जाएगा उन्नीस सौ इक्यावन। बाघ को पुरातत्व संरक्षण विभाग ने जब संरक्षण प्रदान किया था वो उन्नीस सौ इक्यावन में किया था। ठीक है, आप लोग का यही और प्यार मोहब्बत है जो हमें हिम्मत देता है आप लोग के कमेंट्स का। तो आप लोग के कमेंट्स हमें बहुत अच्छे लगते हैं, जैसा भी आप लोग कहते हैं हम एक्सेप्ट करते हैं। तो चलिए इस प्रश्न को देखिए। प्रश्न कह रहा है कि बाघ की गुफाएं कितने फीट ऊंची चट्टान पे हैं। जो बाघ की गुफाएं हैं वो फीट में है और चट्टान पे हैं कितने? 250 फीट, 175 फीट, 120 फीट या 150 फीट। तो इन चारों में से कितने फीट पे बाघ की गुफाएं हुई जो है इस समय स्थित हैं, उनकी फीट में ऊंचाई क्या है उस चट्टान की जहाँ पे बाघ की गुफाएं मौजूद हैं। ठीक है, तो बाघ की गुफाएं जो है मित्रों वो है 150 फीट ऊपर चट्टान पे। ठीक है, 150 फीट ऊपर चट्टान पे है। अगला प्रश्न देखिएगा। प्रश्न कह रहा है बादामी की प्रतिलिपियां किसने बनाई? जो बादामी गुफाएं हैं उनकी प्रतिलिपियां बनाने वाले कौन हैं? अहिवासी यानी जे एल अहिवासी जिनको पूरा नाम बोलते हैं, असित कुमार हल्दर, जिम्मर या नंदलाल बसु। किसने बादामी की प्रतिलिपियां बनाई थी इन चारों चित्रकारों कलाकारों में से कह लीजिए। ठीक है, तो इस प्रश्न का अगर हम उत्तर देखें तो आप ड्राप करते रहिएगा उत्तर मेरे उत्तर से पहले। तो इस प्रश्न का हमारा जो जवाब होगा वो हो जाएगा जे एल अहिवासी, यानी अहिवासी ने जो है बादामी की प्रतिलिपियां बनाई थी। प्रश्न को चेंज कर सकता है और प्रश्न को चेंज करने के बाद ये भी पूछ सकता है कि जे एल अहिवासी ने निम्न में से किस गुफा की प्रतिलिपियां बनाई थी। अच्छा, प्रश्न ये भी पूछ सकता है कि जी जे एस अहिवासी ने बादामी गुफा की प्रतिलिपियां किस सन में बनाई थी। तो सन किसने बनाई और किस गुफा की बनाई, ये बातें आप हमेशा जो है तैयार रखिएगा अपने दिमाग में। ठीक है, अगला प्रश्न देखिएगा, कह रहा है कि शिव पार्वती विवाह किस गुफा में चित्रित है। शिव और पार्वती का विवाह चित्रित किया गया है जिस गुफा में, उस गुफा का नाम आपको बताना है। अजंता गुफा है, बादामी गुफा है, एलोरा की गुफा है या जोगीमारा की गुफा है। तो कमेंट्स करिए मित्रों फटाफट। AMU CLASSES आपको देता है रोजाना रात आठ बजे बैक टू बैक बेहतरीन प्रश्नों की बेहतरीन सीरीज। तो अगर आप नए हैं तो जुड़ के देखिए, प्लेलिस्ट में जाइए, वीडियो सारे पड़े हुए हैं 400 प्लस के करीब। और अगर इतने वीडियो आपके पास देखने का है टाइम देख लेते हैं तो यकीन मानिए कि कला का किसी भी कंपटीशन हो, चाहे वो किसी राज्य से हो, मात खा के नहीं आएंगे, ये मेरी गारंटी है। ठीक है, तो शिव पार्वती का विवाह जिस गुफा में चित्रित किया गया है उस गुफा का नाम है बादामी गुफा। क्या नाम है मित्रों? बादामी गुफा नाम है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं।
अगला प्रश्न देखिएगा क्या पूछ रहा है। अगला प्रश्न क्या कहना है मित्रों, बाघ की गुफाएं अजंता के किन गुफाओं के समकालीन हैं? जो बाघ की गुफाएं हैं वो अजंता की गुफाओं के समकालीन मानी गई। तो अजंता की वो कौन सी गुफाएं इनमें से हैं जो बाघ की गुफाओं के समकालीन मानी गई? ठीक है, उन्नीस व बीस नंबर की अजंता की गुफा है वो, सोलह व सत्रह नंबर की गुफा है वो, नौ व दस नंबर की है, या एक व दो नंबर की है। तो बाघ की गुफाएं अजंता के किन गुफाओं के समकालीन मानी गई, ये है हमारा प्रश्न। ठीक है, तो प्रश्न का जो सटीक जवाब होगा हमारा वो आपका हो जाएगा डी, एक व दो। ठीक है, प्रश्न को चेंज करता है, और अगर प्रश्न को चेंज करके उसको बताना है एग्जामिनर को या पूछना है, हम हुए चाहे एग्जाम कोई भी हुआ, आप ही आपको प्रश्न को अगर बनाना चाहते हो तो कहेगा गुफा अजंता की गुफा संख्या एक व दो निम्न में से किस गुफा के समकालीन मानी जाती है। प्रश्न को ध्यान से समझ लीजिएगा। अजंता की गुफा संख्या एक व दो निम्न में से किस गुफा की समकालीन मानी जाती है? तो बाघ गुफा की समकालीन मानी जाती है। ठीक है, तो प्रश्न वही है, बस घुमा दिया और आपको कंफ्यूज कर दिया अगर आपने ध्यान नहीं दिया तो, और अगर आपका ध्यान है तो फिर मिस नहीं होगा आपका एक भी प्रश्न। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न देखिएगा, बाघ की गुफाएं प्राचीन किस राज्य में पड़ती हैं? बाघ की गुफाएं जो प्राचीन गुफाएं यानी बाघ की हैं वो किस राज्य में पड़ती हैं? प्राचीन, ध्यान दीजिएगा शब्द है प्राचीन। ग्वालियर, इंदौर, बीजापुर या विजयनगर। बाघ की गुफाएं प्राचीन, जो प्राचीन गुफाएं बाघ की जो हैं वो किस राज्य में पड़ती हैं, ये प्रश्न कह रहा है। ड्रॉप द आंसर फटाफट कमेंट्स बॉक्स में मित्रों। आपके अपने चैनल AMU CLASSES पे बेहतरीन सीरीज चल रहा है। और एक बात और कहना चाहूँगा कि इसी चैनल में हमारा एक लिंक जुड़ा हुआ है कम्युनिकेशन बॉक्स में, चैनल में जाइएगा तो वहाँ आपको एक और चैनल मिलेगा AMU CLASSES 2.0 करके होगा। तो अगर जो भी हिंदी और मैथ से इंटरेस्टेड रखते हैं तैयारी के लिए तो उस चैनल से वहाँ जाके वो जुड़ सकते हैं उसमें, क्योंकि उसका वीडियो जो है मैं पाँच तारीख कल है, कल के बाद से यानी कल से के बाद से आपको वीडियो मिलना शुरू हो जाएगा। और तीन दिन आपका हिंदी उसमें मिलेगा और तीन दिन आपका उसमें गणित मिलेगा, यानी हफ्ते का तीन दिन डिवाइड करके मिलेगा, गणित और हिंदी के प्रश्न मिलेंगे। तो जो इंटरेस्टेड रखते हैं या फिर जो इंटरेस्ट रखते हैं जिनको आप जानते हैं, शेयर कर दीजिए, वो जुड़ सकते हैं वहाँ के लिए। और कला के लिए ये चैनल है, इस समय इसमें आपको सिर्फ कला पढ़ाई जाएगी AMU CLASSES में, और AMU CLASSES 2.0 में आपको ये दोनों चीज़ें पढ़ाई जाएगी, मैथ की शॉर्ट ट्रिक और हिंदी के प्रश्न जो कंपटीशन में आते हैं। तो इस प्रश्न का हमारा जवाब होगा ग्वालियर। ठीक है, यानी बाघ की गुफाएं प्राचीन किस राज्य में है तो पड़ती हैं, तो वो ग्वालियर में पड़ती हैं। ठीक है, तो अगला प्रश्न देखिएगा, अगला प्रश्न पूछ रहा है, शीतलवासन गुफा की खोज कब हुई थी? जो शीतलवासन की गुफा है उसकी खोज जो है किस सन में हुई थी, ये पूछ रहा है। 1945 में हुई थी, 1940 में, 1934 या 1938 में। तो फटाफट कमेंट्स बॉक्स में कमेंट्स डालते जाइए। आपके कमेंट्स, आपका प्यार, आपका मोहब्बत आपके वीडियो में दिखता है मित्रों, और इसका तहे दिल से AMU CLASSES धन्यवाद करता है आपका। बस लाइक ज़्यादा से ज़्यादा बढ़ाइएगा, क्योंकि लाइक से ही पता चलता है हमारे वीडियो का प्यार और मोहब्बत की कितना आप लोग उसको पसंद किए हैं, ताकि दूसरे भी देखते हैं तो उनको लगता है कि हाँ ये वीडियो अच्छा है। और आपके कमेंट्स ये बताते हैं कि हाँ प्रश्नों की सीरीज कैसे। तो ये दोनों चीज़ें आप हमारे मेहनत का दे दीजिए, बाकी जो है हम आपको जो भी है बन पड़ता है सब देते रहेंगे। तो इन्हीं बातों के साथ इस प्रश्न का हमारा उत्तर हो जाएगा 1934, 1934 में शीतलवासन गुफा की खोज हुई थी। ठीक है, अगला प्रश्न देखिए। अगला प्रश्न पूछ रहा है, बादामी के रंगीन चित्र कब प्रकाशित हुए? जो बादामी गुफा है उसके रंगीन चित्र भी प्रकाशित हुए, और वो किस सन में प्रकाशित हुए, ये है हमारा प्रश्न। 1935 में प्रकाशित हुए, 1940 में प्रकाशित हुए, 1942 में या 1938 में। जहां भी प्रश्नों में एक से बजाय दो प्रश्न, तीन प्रश्न बनेंगे जहां भी प्रश्नों की सीरीज में, तो वहां मैं बोलता जाऊंगा, वहां आप टेंशन मत लीजिएगा। और आप भी इतने मेच्योर हैं कि आप बना सकते हैं, अब मेरे आइडिया को पकड़ लिए होंगे, इतना तो कंफर्म हो गया होगा। तो मित्रों इस प्रश्न का हमारा राइट आंसर आपका हो जाएगा 1938। बादामी के रंगीन चित्र प्रकाशित हुए थे 1938 में। ठीक है, अगला प्रश्न देखिएगा। प्रश्न कह रहा है, सीता बोगरा गुफा किससे संबंधित है? जो सीता बोगरा गुफा है वो किससे संबंध रखती है? प्रेम प्रसंग से, उल्लास से, वियोग और प्रेम से। और ये कह रहा है ऊपर वाला, इसलिए मैंने पहले नहीं बोला कि उसने कहा है एक व दो से, मतलब इन दोनों से। कहने का मतलब प्रेम प्रसंग और उल्लास से संबंध रखता है सीता बोगरा, वियोग और प्रेम से, या दोनों से, इन दोनों से संबंध रखता है। ये प्रश्न है हमारा, सीता बोगरा गुफा किससे संबंध रखता है? तो मित्रों सीता बोगरा गुफा जो संबंध रखता है वो प्रेम प्रसंग से संबंध रखता है। किससे? प्रेम प्रसंग से। हाँ, क्वेश्चन यहाँ चेंज कर सकता है आपका, एक लाइन वर्नर क्वेश्चन फिर उसको बनाना हो, एग्जामिनर के मूड में आ जाएगा इसको चेंज करने का। <coughs> तो ये यही कहेगा कि प्रेम प्रसंग संबंधित निम्न में से किस गुफा का को हम कहते हैं। प्रेम प्रसंग संबंधित गुफा को निम्न में इन प्रेम संबंध प्रसंग संबंधित निम्न में से किस गुफा को हम जानते हैं? तो सीता बोगरा गुफा को हम जानते हैं। ठीक है, अगला प्रश्न देखिएगा। अगला प्रश्न पूछ रहा है, प्रश्न का कहना है कि सिगिरिया की खोज मेजर फोमस ने कब किया? सिगिरिया की खोज किया था मेजर फोमस ने, और वो सन पूछ रहा है जिस सन में उन्होंने किया था। 1835 का वो समय था, 1840 का, 1818 का या 1830 का। इन चारों में से वो कौन सा सन रहा, वो कौन से सन की ईस्वी रही जिसमें सिगिरिया गुफा की खोज मेजर फोमस ने की थी? तो मित्रों इस प्रश्न का हमारा राइट आंसर हो जाएगा 1830 में। कब की थी? 1830 में। प्रश्न चेंज हो गया और चेंज करके प्रश्न कहने लगा, आपसे पूछ रहा है कि सिगिरिया गुफा की खोज किसने की थी? तो मेजर फोमस ने। ठीक है, सीधी सिंपल सवाल है, सिगिरिया गुफा की खोज किसने की थी? तो मेजर फोमस ने। सिगिरिया गुफा की खोज कब हुई थी? तो 1830 में। और तीसरा क्वेश्चन आपके सामने है कि दोनों को मिला के कह दिया कि सिगिरिया गुफा की खोज मेजर फोमस ने कब की थी, या ये कह सकता है कि सिगिरिया गुफा की खोज 1830 में निम्न में से किसने की थी? तो मेजर फोमस ने। तो ये है प्रश्नों के पूछने का स्टाइल। अगला प्रश्न देखिएगा। प्रश्न कह रहा है किसने सिगिरिया के चित्रकारों की तुलना गुप्त चिल्ली से की? यानी इनमें से कोई है जिन्होंने सिगिरिया गुफा के जो चित्र हैं उसकी तुलना गुप्त चिल्ली से की? ई वी हैवेल ने, पर्सी ब्राउन ने, अवनींद्रनाथ टैगोर, मेजर फोमस। ठीक है, तो सिगिरिया गुफा के चित्र का चित्रकारी जो थी उसकी तुलना गुप्त चिल्ली से की गई और जिनके द्वारा ये की गई तुलना उस शख्स का नाम है ई वी हैवेल। प्रसिद्ध इतिहासकार, समीक्षकार, कलाकार ए वी हैवेल साहब जो है उन्होंने सिगिरिया गुफा की तुलना गुप्त चिल्ली से की। अब कई लोग के दिमाग में आएगा मेजर फोमस, क्योंकि उन्होंने खोजा था, खोजा था उन्होंने, सिर्फ तुलना जो है इन्होंने की थी। ठीक है, चलिए अगले प्रश्न को देखिएगा। अगला प्रश्न कह रहा है कि बाघ की प्रथम गुफा का आकार कितना है? जो बाघ है की गुफा, उसका जो पहला गुफा है उसका आकार कितना है? बारह गुणे चौबीस, पैंसठ गुणे चौवालीस, तेईस गुणे चौदह या चौबीस गुणे पंद्रह। प्रथम गुफा याद रखिएगा, पहली गुफा की बात कर रहा है, पहली गुफा की बात कर रहा है कि बाघ की जो पहली गुफा है उसका आकार कितना है। तो मित्रों बाघ की पहली गुफा का आकार है तेईस गुणे चौदह। कितना है? तेईस गुणे चौदह। ठीक है, अगला प्रश्न देखिएगा। अगला प्रश्न आपसे पूछ रहा है, प्रश्न का कहना है कि जोगीमारा में सर्वप्रथम किस रंग का प्रयोग हुआ है?
आप देख रहे हैं इस समय बाघ, सिगिरिया और शीतलवासन से संबंधित प्रश्नों की गुफाओं की स्पेशल सीरीज, और इस स्पेशल सीरीज का ये तीसरा वीडियो है। इसके संबंधित दो वीडियो और मैंने ऑलरेडी डाला है दो दिन में, जिसको बहुत अच्छा रिस्पांस आपने दिया है, और ये चौथा मेरे ख्याल से वीडियो है, और उम्मीद करता हूँ कि ये वीडियो भी आप अच्छा रिस्पांस देंगे। तो जोगीमारा में सर्वप्रथम किस रंग का प्रयोग हुआ, सवाल ये है आपका, यानी प्रश्न ये है कि सबसे पहले जिस रंग का इस्तेमाल किया गया जोगीमारा में, क्या वो पीला था, सफ़ेद था, लाल था या हरा था? तो फटाफट कमेंट्स बॉक्स में ड्रॉप करते जाइए मेरे उत्तर देने से पहले मित्रों कि क्या होगा इसका राइट आंसर। तो इस प्रश्न का हमारा जवाब होगा हरा। क्या होगा? हरा। जोगीमारा में सबसे पहले जिस रंग का यूज़ किया गया उस रंग का नाम है हरा। प्रश्न को चेंज करेगा और चेंज करने के बाद प्रश्न को एक बात फिर से कहेगा कि हरा रंग सबसे पहले निम्न में से किस गुफा में प्रयोग किया गया, या कहेगा हरा रंग सर्वप्रथम निम्न में से किस गुफा में प्रयोग किया गया, या ये कहेगा कि एक ही प्रश्न इसमें जो है सटीक बैठता है जो हम बता रहे हैं, उसके अलावा इसमें प्रश्न सटीक नहीं बैठ रहा है, इसलिए इस पर अब आगे चर्चा नहीं करेंगे। अगर ऐसा हो पाता है ज़बरदस्ती नहीं किया जाएगा, जो बन रहा है उतना ही किया जाएगा, ठीक है। तो चलिए आगे बढ़ जाएं। अगला प्रश्न देखिएगा, सिगिरिया की गुफाएं कहाँ हैं? जो सिगिरिया है उसकी गुफाएं इस समय कहाँ हैं? श्रीलंका में, पाकिस्तान में, भारत में या बांग्लादेश में? तो वो कौन सा देश है जहाँ पे सिगिरिया गुफा मिली थी, ये आपको बताना है। तो मित्रों सिगिरिया गुफा हमें श्रीलंका में मिली थी। कहाँ मिली थी? श्रीलंका। तो श्रीलंका एक देश है भारत के नक्शे में एकदम कॉर्नर पे नीचे। श्रीलंका, लंका वही लंका है जो राम ने जो है अपने सीता के लिए वहाँ तक पुल बनवाया था। और अगर आपको खुशनसीबी हासिल होती है वहाँ जाने की तो आप ज़रूर उस गुफा को देखना चाहेंगे और देखिएगा और उसके फ़ोटो वोटो लीजिएगा ताकि पता चले कि इतिहास में कला के क्या-क्या छिपे हुए हैं हमारे इस देश में। चलिए अगला प्रश्न देखिएगा मित्रों। अगला प्रश्न कह रहा है बादामी की गुफा किस नदी के किनारे है? जो बादामी की गुफा है वो जिस नदी के किनारे बसा है उस बत्ती उस नदी का नाम क्या? कावेरी है, बागमती है, मालप्रभा है या नर्मदा है? नदी का नाम क्या है? ड्रॉप करिए आंसर फटाफट उत्तर अपने कमेंट्स का कि बादामी की गुफा जो है वो किस नदी के किनारे बसी है, स्थित है। तो मित्रों अगर इस प्रश्न का हम जवाब देखें तो मालप्रभा हो जाएगा। बादामी की गुफा मालप्रभा नदी के किनारे जो है बसी हुई है, स्थित है। ठीक है, अगला प्रश्न देखिएगा। अगला प्रश्न पूछ रहा है शीतलवासन गुफा का समय क्या है। जो शीतलवासन गुफा है उसका जो है समय काल क्या है, शीतलवासन गुफा का समय काल क्या है। क्या वो सात से आठवीं सदी के दौरान जो है बना हुआ था, यानी उसका समय बनने का जो रहा है छः से नौवीं सदी तक, सात से नौवीं सदी या आठ से नौवीं सदी, इन दोनों में से चारों में से वो कौन सी सदी रही है जिसमें शीतलवासन बन के तैयार हुआ, यानी बना, उसका समय काल क्या था वो। तो मित्रों इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा सात से नौ सदी, सातवीं से नौवीं सदी शीतलवासन गुफा, सातवीं से जो है नौवीं सदी शीतलवासन गुफा का समय काल माना गया। ठीक है, कंफर्म नहीं किया गया, इतिहासकारों और जिन्होंने ढूंढा, जिन्होंने इसका सर्च किया, उन्होंने इसको माना। ठीक है मित्रों, तो चलिए इस वीडियो का आखिरी प्रश्न देखिएगा। बैक टू बैक बेहतरीन प्रश्नों की कला टेस्ट सीरीज की गुफाओं से संबंधित सीरीज का 20 प्लस का ये आखिरी प्रश्न आपसे पूछ रहा है। चेक करते रहिएगा कितने प्रश्न आपके सही हो रहे हैं। तो आप बहुत बेहतरीन जा रहे हैं। मैंने अभी तक देखा है जितने भी आपने आंसर दिया है बहुत अच्छा दिया है, कुछ प्रश्नों को छोड़ के, और वो तो आप दोहरा ही लेंगे बाद में। लेकिन कला की अगली भर्ती के लिए आप एकदम तैयार चल रहे हैं। इस धारे को छोड़िएगा मत, टूटिएगा मत, जुड़े रहिएगा, बने रहिएगा और प्रश्नों की सीरीज में आप अपने आप को काबिल बनाते रहिए। और इन्हीं बातों के साथ इस प्रश्न को देखते हैं। तो ये प्रश्न पूछ रहा है कि तीन दिव्य पुरुष चित्र किस गुफा में है। तीन दिव्य पुरुष, ये एक चित्र है और ये चित्र किस गुफा में है? अजंता में है, बादामी की गुफा में है, सित्तनवासन की गुफा में है या सिगिरिया गुफा में है। तीन दिव्य पुरुष चित्र है और वो किस गुफा में है। अगर मैं आपसे कहूँ कि इस प्रश्न को छोटा सा प्रश्न बनाना एग्जामिनर के दिमाग में आ गया और एग्जामिनर ने सिर्फ इतना ही कहा कि तीन दिव्य पुरुष निम्न में से क्या है, चित्र है, मूर्ति है, या फिर ऑप्शन में और बता देगा कोई पेंटिंग है, या ये भी कह सकता है कि दोनों है या कोई नहीं है। तो एक लाइन का प्रश्न सिर्फ पूछ सकता है आपसे कि तीन दिव्य पुरुष निम्न में से क्या है, तो वो चित्र है, ये भी ध्यान देना है। एक लाइन में ये प्रश्न के जो आंसर आते हैं, बार बार प्रश्न आते हैं, चित्र है, पेंटिंग है, मूर्ति है, इसका भी आपको दिमाग में फोकस रखना है। ठीक है, तो सबसे पहले हम इसका आंसर देखेंगे। तो इस प्रश्न का आखिरी आंसर जो होगा, यानी आखिरी इस वीडियो का प्रश्न जो है उसका आंसर हो जाएगा सित्तनवासन गुफा। तो सित्तनवासन गुफा इसका होगा तीन दिव्य पुरुष। अब जो है आपका ये प्रश्न जो मैंने बताया था इस तरह से आपसे प्रश्न पूछा जा सकता है। ठीक है, या ऐसे भी पूछा जा सकता है कि शीतलवासन गुफा में प्राप्त तीन दिव्य पुरुष निम्न में से क्या है, चित्र है, मूर्ति है या क्या है? तो ये सब भी ध्यान आपको रखना पड़ेगा। तो चलिए मित्रों, कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर बता दीजिएगा कि आज का हमारा ये वीडियो कैसा लगा। अगर सचमुच आपको अच्छा लगा तो लाइक बनता है दिल से, शेयर बनता है उन्हें जो नहीं जान रहे हैं, चाहे वो किसी भी राज्य से हो, शेयर कर दीजिए उन्हें ताकि वो भी जुड़ें, क्योंकि हेल्प करना बुरी बात नहीं है। एक दूसरे से जोड़िए, कंपटीशन की तैयारी करिए और एक कामयाब टीचर के रूप में जाइए और बच्चों का भविष्य संवारिए। यही मेरी शुभकामनाएं हैं, AMU CLASSES की शुभकामनाएं हैं। और इन्हीं शुभकामनाओं के साथ आज के लिए दीजिए इजाज़त। कल फिर मिलेंगे इसी समय इसी टाइम लेकर कुछ और बेहतरीन प्रश्नों की सीरीज। तब तक के लिए दीजिए इजाज़त। नमस्कार।